Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों 30 जून ऑफ 24 को जब नीट का दोबारा Result जारी किया जाएगा उसमें नॉर्मलाइजेशन सिस्टम यूज किया जाएगा, यानी कि जब Result जारी किया जाएगा तो उसमें परसेंटाइल सिस्टम को यूज करते हुए दोनों Result को नॉर्मलाइज करके फिर एक फाइनल Result निकाला जाएगा। तो ये नॉर्मलाइजेशन कैसे किया जाएगा इसके बारे में इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे। नॉर्मलाइजेशन क्या होता है और ये क्यों किया जाता है, परसेंटाइल क्या होता है, परसेंटेज और परसेंटाइल में क्या अंतर है, अगर NEET 24 के Result में नॉर्मलाइजेशन फॉर्मूला यूज किया गया तो क्या इफेक्ट पड़ेगा, कौन से स्टूडेंट को फायदा होगा, कौन से स्टूडेंट को नुकसान होगा, इसके बारे में इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे। री Exam का लेवल कैसा था इसके बारे में एक बार बात कर लेते हैं। तो जो री Exam हुआ है 23 जून 24 को, उसका लेवल सेम जो फिफ्थ ऑफ मई 24 को Exam था, सेम उसी के लेवल का ये भी पेपर था, यानी कि पेपर जो था वो सारा का सारा इजी टू मॉडरेट था और सेम टू सेम उसी प्रकार के स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन पूछे गए थे, जो इसमें मैच द फॉलोइंग थे, वो पेपर का लेवल था वो सेम टू सेम था, आपने भी देख लिया होगा। लेकिन जब आपने Exam हॉल में उस क्वेश्चन पेपर को सॉल्व किया होगा तो आपको थोड़ा सा डिफिकल्टी लगा होगा अपने लेवल का, जो अपने 5 मई को आपने क्वेश्चन पेपर दिया था और ये आपने घर में बैठ के सॉल्व किया होगा तो आपको ये इजी लगा होगा, काफी इजी लगा होगा। लेकिन दोनों का जो लेवल था Exam हॉल में बैठ के जब दो स्टूडेंट देते हैं तो देखा जाए दोनों स्टूडेंट्स में कंपेयर किया जाए तो दोनों दोनों पेपर का लेवल सेम ही था। अब बात करते हैं नॉर्मलाइजेशन क्या होता है और ये क्यों किया जाता है। तो देखो, दो या दो से अधिक शिफ्ट्स में जो Exam होता है उसके लिए नॉर्मलाइजेशन सिस्टम यूज किया जाता है। तो ये दो शिफ्ट में Exam हो चुका है, एक 5 मई 24 को, एक 23 जून 24 को। तो इसको दो डे में जो Exam कंडक्ट हुआ है, हम दो शिफ्ट में ही इसको मान के चलते हैं कि ये दो शिफ्ट में Exam हुआ है। तो दो शिफ्ट में जब Exam होता है तो उसको हार्ड को और जो इजी पेपर होता है उन दोनों को इक्वल करने के लिए नॉर्मलाइजेशन सिस्टम यूज किया जाता है और ये परसेंटाइल से नॉर्मलाइज किया जाता है। तो इसमें जो दोनों का, ये तो क्वेश्चन पेपर सेम था, लेकिन किसी स्टूडेंट को कौन सा क्वेश्चन पेपर हार्ड लगा होगा, किसी को कौन सा हार्ड लगा होगा, तो ये दोनों डेज का जो क्वेश्चन पेपर है इसको नॉर्मल किया जाएगा, यानी कि इक्वल किया जाएगा, ताकि अगर किसी Exam में हार्ड पेपर आता है तो स्टूडेंट के Marks कम आते हैं और किसी Exam डे के अंदर इजी पेपर आता है तो उसमें Marks ज्यादा आते हैं। तो दोनों को इक्वल करने के लिए नॉर्मलाइजेशन सिस्टम यूज किया जाता है। अब बात करें परसेंटेज और परसेंटाइल में क्या अंतर है, तो परसेंटेज Marks के अकॉर्डिंग निकाली जाती है। जैसे किसी स्टूडेंट के 710 आ रहे हैं तो 720 से उसको डिवाइड कर दिया जाता है, 100 से मल्टीप्लाई करने के बाद में वो परसेंटेज निकल जाती है। परसेंटाइल की बात करें तो ये स्टूडेंट जो शिफ्ट में जितने स्टूडेंट होते हैं उसमें आपकी पोजीशन क्या है, उसमें आपकी रैंक क्या है, वो माइनस कर दी जाती है और टोटल स्टूडेंट से डिवाइड कर दिया जाता है, 100 से मल्टीप्लाई किया जाता है। तो ये एक फॉर्मूला के थ्रू परसेंटाइल निकाला जाता है इसमें। तो ये परसेंटेज और परसेंटाइल में अंतर ये है कि जो परसेंटेज है Marks के अकॉर्डिंग कैलकुलेट की जाती है, परसेंटाइल होती है वो रैंक और नंबर ऑफ़ स्टूडेंट के अकॉर्डिंग कैलकुलेट की जाती है। मैं आपको इसमें आगे बताऊँगा। अगर NEET 24 के Result में नॉर्मलाइजेशन फॉर्मूला यूज़ किया गया तो कौन से इफ़ेक्ट कैंडिडेट को इफ़ेक्ट होगा, किसको इफ़ेक्ट नहीं होगा इसमें। तो मैं आपको बताऊँ कि इस नॉर्मलाइजेशन सिस्टम में थोड़ा बहुत ऊपर नीचे होता है। इसमें किसी कैंडिडेट के फाइव मार्क्स ज़्यादा हो जाते हैं, टेन मार्क्स भी ज़्यादा हो जाते हैं, फिफ्टीन मार्क्स भी ज़्यादा हो जाते हैं किसी शिफ्ट के कैंडिडेट को, किसी शिफ्ट के कैंडिडेट को कम भी हो जाते हैं। ये मैं आपको आगे समझाऊँगा कि कैसे इसका इफ़ेक्ट पड़ेगा इसमें। अब हम बात करते हैं सबसे पहले परसेंटाइल कैसे निकाला जाता है, क्योंकि परसेंटाइल निकालने के बाद में नॉर्मलाइजेशन सिस्टम यूज़ किया जाएगा। तो ये परसेंटाइल कैसे निकाली जाती है, परसेंटाइल निकालने के लिए जो फॉर्मूला होता है वो फॉर्मूला इस प्रकार से होता है। यानी कि सबसे पहले आपका रो स्कोर होता है। रो स्कोर का मतलब होता है कि आपका इंडिविजुअल स्कोर, आपने एग्ज़ाम में कितना स्कोर गेन किया है। इसके बाद में परसेंटाइल निकालने के लिए आपके पास में होने चाहिए टोटल ऑफ़ कैंडिडेट्स कितने हैं, नंबर ऑफ़ कैंडिडेट्स टोटल कितने हैं और उसमें आपकी रैंक कितनी है, आपकी पोजीशन क्या है, और फिर परसेंटाइल निकाली जाती है। इसका परसेंटाइल निकालने का नीट के लिए फॉर्मूला ये है, टोटल अपेयर्ड स्टूडेंट्स उनमें से आपकी रैंक निकाल दी जाएगी, माइनस कर दी जाएगी और टोटल अपेयर्ड कैंडिडेट से इसको डिवाइड कर दिया जाएगा, हंड्रेड से मल्टीप्लाई करने के बाद में आपकी परसेंटाइल निकल जाती है। यहाँ पर ये मैंने नीट के लिए सिंपल सा फॉर्मूला तैयार किया है। नीट के लिए सिंपल सा फॉर्मूला है ये, जो नीट में प्रीवियस ईयर में परसेंटाइल निकाली गई है, इस ईयर में भी परसेंटाइल निकाली गई है, उसके अकॉर्डिंग आप ये फॉर्मूला यूज़ कर सकते हैं। अब ये फॉर्मूला कैसे यूज़ होता है ये मैं आपको बता देता हूं कि किस प्रकार से परसेंटाइल निकाली गई थी। तो जो ये पांच मई को पेपर हुआ था उसका Result फोर जून को आया था, उसमें परसेंटाइल इस प्रकार से निकाली गई थी, वो आप यहाँ देख सकते हैं। तो टोटल 720 के हमारे पास में 67 स्टूडेंट है, यानी कि लास्ट कैंडिडेट की जो रैंक है वो 67 रैंक है और लास्ट कैंडिडेट पर ही ये परसेंटाइल निकाली जाती है। कहने का मतलब ये है कि आपके टोटल अपेयर्ड स्टूडेंट यहाँ ड्रॉप कर देते हैं, तो टोटल स्टूडेंट थे तेईस लाख तैतीस हजार दो सौ सत्तानवे, उसमें टोटल जो 720 गेन करने वाले स्टूडेंट थे वो 67 कैंडिडेट थे। तो ये 67 कैंडिडेट हम माइनस कर देंगे और डिवाइड कर देंगे टोटल अपेयर्ड कैंडिडेट जो तेईस लाख तैतीस हजार दो सौ सत्तानवे कैंडिडेट थे, 100 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आपकी परसेंटाइल आ जाती है। यहाँ पर परसेंटाइल सिक्स डिजिट में निकाली जाती है, यहाँ सेवन डिजिट में आ रही है तो इसको राउंड फिगर करके नाइन कर लेते हैं, फाइव से ऊपर यहाँ वैल्यू है। तो ये देखो आप 67 में जो कैंडिडेट है, 67 कैंडिडेट यहाँ पर है, ये 67 कैंडिडेट की जो परसेंटाइल यहाँ आ रही है, 67 कैंडिडेट की जो परसेंटाइल आ रही है यहाँ पर 67 कैंडिडेट की 99.997129 आ रही है, जो यहाँ सेम यही है। अब हम दूसरा देखते हैं, 789 का निकाला गया था, हालाँकि अभी Result में तो 719 और 718 तो हमें दिखाई देगा नहीं, लेकिन जो निकाली गई थी उसका मैं आपको बता रहा हूं। तो इसमें दो लाख सॉरी तेईस लाख तैतीस हजार दो सौ सत्तानवे कैंडिडेट थे, जिसमें जो सेवन नाइनटीन का जो कैंडिडेट था उसकी रैंक थी 68, तो वो माइनस करके ये आपका परसेंटाइल आ जाएगा और यही 68 नंबर पर जो परसेंटाइल है वो दिखाया गया है राउंड फिगर करके इसको। तो ये 68 रैंक वाले कैंडिडेट की परसेंटाइल है और ये 69 रैंक वाले कैंडिडेट की परसेंटाइल यहाँ पर दिखाई गई। तो इस प्रकार से ये परसेंटाइल सिस्टम यूज किया जाता है और ये परसेंटाइल निकाली जाती है। तो इस प्रकार से एक शिफ्ट की परसेंटाइल निकाल लेते हैं और फिर दूसरी शिफ्ट की परसेंटाइल निकाल लेंगे और इन दोनों शिफ्ट की परसेंटाइल को कंबाइंड करके डी असेंडिंग ऑर्डर में इसको तैयार कर लेंगे तो वो आपकी रैंक आ जाएगी इसमें। तो ये हमने देखा है कि ये जो पहले परसेंटाइल तैयार की थी सिंगल शिफ्ट के लिए उसका फॉर्मूला ये था और इस प्रकार से यूज की गई थी वो। अब हम आगे बात करते हैं कि ये जो दूसरी शिफ्ट है, दूसरी शिफ्ट है उसमें कैसे तैयार की जाएगी, परसेंटाइल कैसे तैयार की जाएगी दूसरी शिफ्ट में। तो इसके लिए हम सबसे पहले यहाँ पर हमने यहाँ पर एक चीज ये देखनी है यहाँ पर कि रैंक कैसे तैयार करते हैं। पहले इनिशियली जो मैंने आपको बताई है कि योर रैंक लिखा है वो कहाँ से पुट करेंगे, बाकी सारी डिटेल तो हमारे पास में आ गई, लेकिन हमें रैंक चाहिए, वो रैंक कहाँ से लेंगे। जैसे आपने ये फॉर्मूला टोटल अपेयर्ड कैंडिडेट तो आपके पास में है, दोनों शिफ्टों में है, एक शिफ्ट में फर्स्ट शिफ्ट में तेईस लाख तैतीस हजार आठ सौ सत्तानवे, दो सौ सत्तानवे कैंडिडेट हैं और दूसरी शिफ्ट में 813 कैंडिडेट हैं। तो ये डाटा हमारे पास में है और ये डाटा हमारे पास में है और योर रैंक कैसे निकालेंगे, ये कैसे निकालेंगे दोनों शिफ्ट से, ये मैं आपको बता देता हूं। यहाँ पर ये डाटा है तो इसके बाद हम परसेंटाइल निकाल लेंगे। मान लो 5 मई को जो Exam दी थी, Exam हुआ था, उसमें 720 के 61 कैंडिडेट हैं, पहले 67 थे, उसमें 6 कैंडिडेट जो ग्रेस मार्क्स वाले थे वो निकाल दिए जाएंगे, तो 61 हो गए। तो एक से लेके 61 तक उन स्टूडेंट के नेम वाइज यहाँ ड्रॉप कर लिए जाएंगे इस शिफ्ट के लिए, रैंक निकालने के लिए, योर रैंक निकालने के लिए। उसके बाद 716 के आएंगे 72 कैंडिडेट, उसको भी डिस असेंडिंग ऑर्डर में यहाँ लिख लिया जाएगा, एक पूरी टेबल बना ली जाएगी, यहाँ रैंक बना ली जाएगी स्टूडेंट की। अब इसमें मान लो 720 के और 716 के, 715 के बहुत सारे कैंडिडेट हैं, तो इनमें टाई सिस्टम यूज किया जाता है और टाई सिस्टम के लिए रूल है कि जिस कैंडिडेट्स के बायोलॉजी में सबसे ज्यादा मार्क्स आएंगे उसको पहले लिया जाएगा, फिर उसमें केमिस्ट्री में सबसे ज्यादा मार्क्स आएंगे उसको पहले लिया जाएगा, इसके बाद में बायोलॉजी में सॉरी फिजिक्स में मार्क्स आएंगे उसको पहले लिया जाएगा। तो इस प्रकार से ये टाई सिस्टम यूज किया जाता है। इसमें सबसे कम नेगेटिव किसके फिजिक्स बायोलॉजी में होंगे, फिर सबसे कम नेगेटिव केमिस्ट्री में होंगे, फिर सबसे कम नेगेटिव फिजिक्स में होंगे। अगर ये सारे सेम कंडीशन होते हैं एक स्टूडेंट की, तो फिर उसके एप्लीकेशन नंबर पर, एप्लीकेशन नंबर से जिसके एप्लीकेशन नंबर ज्यादा है, जिसने पहले फॉर्म फिल किया है उसको पहले लिया जाएगा और जिसने बाद में फिल किया है उसको बाद में लिया जाएगा। तो इस प्रकार से एक रैंक तैयार कर लेते हैं हम रिजल्ट के बाद में उसके राय स्कोर पर। राय स्कोर क्या होता है? जो स्टूडेंट का इंडिविजुअल स्कोर होता है जो उसने Exam में गेन किया है। इसी प्रकार से हम 23 जून की जो है उसकी मेरिट निकाल लेंगे। एक बार 23 जून वाले कैंडिडेट्स की मेरिट निकाल लेंगे। मान लो 690 पर एक कैंडिडेट फर्स्ट वन रैंक आई है, फिर 87 वाले कैंडिडेट को दो आई है, तो इस प्रकार से इसकी भी हम एक रैंक लिस्ट तैयार कर लेंगे। तो हमारे पास दोनों शिफ्ट की दोनों डेज की रैंक लिस्ट तैयार होगी, 5 मई को भी तैयार होगी और 23 जून की भी तैयार हो गई। इस परसेंटाइल सिस्टम में हम ये फिल कर देंगे, ड्रॉप कर देंगे इसमें। तो 5 मई की निकालनी है तो 5 मई वाले में ये डाटा ड्रॉप कर देंगे। अपेड कैंडिडेट टोटल तेईस लाख तैंतीस हजार दो सौ सत्तानवे है, उसमें माइनस आपकी रैंक निकाल दी जाएगी, जैसे 8,500 या 8,500 रैंक निकाल दी जाएगी और यहाँ पर टोटल अपेड कैंडिडेट लिख दिए जाएंगे और फिर जब 100 से मल्टीप्लाई करने के बाद में कैलकुलेट करेंगे तो इसकी परसेंटाइल यहाँ आ जाएगी। जैसे भी जो भी इसकी परसेंटाइल है यहाँ वो इसकी परसेंटाइल आ जाएगी। यहाँ ऐसे ही आप 23 जून को जो Exam हुआ था उसकी रैंक इसी प्रकार से, इसमें टोटल अपेड कैंडिडेट 813 थे और इसमें आपकी रैंक क्या है, मान लो 10वें स्टूडेंट की रैंक है तो यहाँ 10 नंबर इसमें डाल दीजिए, तो 803 अपॉन 813 इंटू 100, तो इसकी, इसकी परसेंटाइल सिस्टम निकल जाएगा, इसका परसेंटाइल निकल जाएगा। तो इस प्रकार से दोनों रैंक की हम दोनों शिफ्ट की परसेंटाइल निकाल लेंगे रैंक के अकॉर्डिंग। अब हमारे पास में दोनों शिफ्ट की परसेंटाइल आ गई है। दोनों शिफ्ट की परसेंटाइल आने के बाद में इनको कंबाइन कर दिया जाएगा और डीएसेंडिंग ऑर्डर में एक रैंक तैयार की जाएगी, वो Result आ जाएगा नॉर्मलाइजेशन के बाद का Result. अब एक बार देखते हैं कि क्या इससे इफेक्ट क्या पड़ेगा अभी, वो मैं आपको यहां बता देता हूं। इफेक्ट का मतलब कि ये नॉर्मलाइजेशन में कैसे इफेक्ट होता है इसमें। तो हम दूसरी शिफ्ट का यहाँ एग्जांपल ले लेते हैं, जो 23 जून को Exam हुआ था। 23 जून वाले Exam का हम यहाँ एक बार एग्जांपल ले लेते हैं यहाँ पर। तो 23 जून को Exam हुआ था, मान लो उसमें एक स्टूडेंट ही 660 का स्कोर कर पाता है। Exam तो 720 की है, लेकिन 660 का स्कोर एक ही कैंडिडेट कर पाता है, तो उसकी जो रैंक होगी वो 1 रहेगी और उसकी पोजीशन यानी कि 812 स्टूडेंट उससे नीचे हैं। फॉर्मूला यही है कि आपसे नीचे कितने स्टूडेंट हैं उनको डिवाइड कर दिया जाता है टोटल स्टूडेंट से। आपसे नीचे स्टूडेंट कितने हैं, यही फॉर्मूला है इसमें। Your rank का मतलब है कि आप किस पोजीशन में हैं, आपसे नीचे कितने स्टूडेंट हैं। तो आपसे नीचे 812 स्टूडेंट हैं, तो ये 812 फिल कर दिया जाएगा उसमें, तो ये परसेंटाइल निकल जाएगी 99.876999। अगर ये देखा जाए, मान लो इस दूसरी Exam में 660 का एक ही बच्चा स्कोर करता है, 660 का एक ही बच्चा स्कोर करता है और एक ही बच्चा स्कोर करेगा तो ये फॉर्मूला लगेगा, उसमें उसकी रैंक 1 होगी, तो 813 में से एक निकालेंगे और ये 813 से डिवाइड कर देंगे। यही फॉर्मूला मैंने यहाँ पुट किया है, ये फॉर्मूला पुट किया है, तो इस बच्चे की रैंक आएगी, परसेंटाइल आएगी ये, और इसकी अप्रोक्स रैंक 2700 आ जाएगी। अब आप कहोगे कि जो 660 है उसमें जो पहले वाली शिफ्ट के अंदर, पहले वाली शिफ्ट में 660 के तो काफी रैंक आई है, उसकी तो 23,000 के, 24,000, 23,000 के आसपास रैंक आई है और इसकी 2700 के आसपास रैंक आ गई है। ऐसा क्यों है? तो ऐसा इसलिए है कि देखो रूल हमेशा अंधा होता है। इसको तो ये चाहिए कि यहां 720 में से ये, ये देख रहा है कि 720 में से एक स्टूडेंट यहां 660 ला रहा है, इसका मतलब ये पेपर काफी हार्ड है। किस पेपर से हार्ड है? जिस पेपर में चौबीस लाख सॉरी तेईस लाख तैतीस हजार दो सौ सत्तानवे कैंडिडेट्स में से 720 लाने वाले 61 कैंडिडेट हैं, 67 कैंडिडेट हैं। तो उसका जब हम कंपेयर करेंगे तो उसका कंपेयर करेंगे तो ये 660 वाला लाने वाला एक ही स्टूडेंट है और उस शिफ्ट में 720 वाले कैंडिडेट काफी ज्यादा है। इसका मतलब ये है कि उसका जो पेपर लेवल है वो पेपर लेवल इजी था और इसका पेपर लेवल हार्ड है, ऐसा ही माना जाता है। अगर इस क्वेश्चन पेपर का लेवल काफी हार्ड होता तो जो 660 करने वाला स्टूडेंट 2700 रैंक हासिल करता। अब 650 पर देख लेते हैं, ये दूसरी रैंक पर होगा स्टूडेंट, तो इसके अप्रोक्स 3000 रैंक आएगी। अगर 620 पर देखेंगे तो 13000 रैंक आएगी। अगर 610 पर देखेंगे तो ये 25000 रैंक आएगी। लेकिन ये किस कंडीशन में है कि अगर 720 में से दूसरी शिफ्ट में 660 का एक ही बच्चा आता है, 720 का यहाँ बच्चा आ जाता है तो उसकी रैंक तो काफी ज्यादा चली जाएगी, लेकिन 720 का अगर 660 का एक ही बच्चा आता है तो उसकी रैंक 2700 आ जाएगी यहाँ पर। ये यहाँ पर इसमें रूल है ऐसा। अब मान लो यहाँ 720 का बच्चा भी आ जाता है, यहाँ 720 का स्टूडेंट भी आ जाता है, तो उसकी फर्स्ट वाले कैंडिडेट की रैंक यहाँ वन, यहाँ 2700 ही आएगी। अब यहाँ 720 करने के बाद में इस कैंडिडेट की रैंक 2700 आ रही है, लेकिन पहले वाली शिफ्ट में 720 करने के बाद में, 720 गेन करने के बाद में उनकी रैंक 1 आ रही है। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब यह है कि उससे शिफ्ट में काफी सारे स्टूडेंट थे, इस शिफ्ट में स्टूडेंट कम है, इन कम स्टूडेंट्स में से 720 गेन किए इन्होंने, उसमें काफी सारे स्टूडेंट थे इसलिए उनमें 720 कम गेन किए हैं। तो पहले वाला किसी भी रैंक का हो, किसी भी मार्क्स का हो, पहले वाला जो रैंक आएगी पहले वाले कैंडिडेट की, वो किसी भी मार्क्स का हो, उसकी जो ये परसेंटाइल आएगी nine nine point eight seven six nine double nine आएगी, nine nine point eight seven six nine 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 आएगी, चाहे ये कितने ही मार्क्स गेन कर रहा हो, ये 720 गेन कर रहा हो, 700 गेन कर रहा हो, ये 710 गेन कर रहा हो, ये 690 गेन कर रहा हो, 680 गेन कर रहा हो, 600 भी गेन करेगा तो भी इसकी रैंक 2700 ही आएगी, क्योंकि ये फर्स्ट स्टूडेंट है, फर्स्ट स्टूडेंट की रैंक 2700 के नियर बाई आएगी। तो इस प्रकार से ये परसेंटाइल, तो इसमें देखो किसी स्टूडेंट को फायदा हो रहा है तो किसी स्टूडेंट को नुकसान हो रहा है। ये पेपर का लेवल ऐसे आंका जाता है कि इस, ये पेपर कितना इजी था और कितना हार्ड था। इजी होगा तो नंबर ऑफ स्टूडेंट ज्यादा रैंक हासिल करेंगे और कम होगा तो उसमें 1 2 3 ही हासिल करेंगे। ये पेपर हार्ड मान लेते हैं, ये पेपर हार्ड है इसलिए 650 पर भी एक ही स्टूडेंट आया है इसमें, तो इसकी जो परसेंटाइल आई है वो 3000 रैंक आ जाएगी। फिर तीसरा कैंडिडेट है उसकी 13000 रैंक आ जाएगी, चौथा कैंडिडेट है उसकी 25000 रैंक आ जाएगी। तो इस प्रकार से ये अगर देखा जाता है तो इस प्रकार से ये रैंक आ जाती है। अब एक दूसरा पक्ष देखो आप यहाँ पर, दूसरा पक्ष ये है कि अगर ये पेपर इजी था या सेम इसी के लेवल का था, किसके लेवल का जो 5 मई को हुआ था, तो उसमें इस प्रकार से भी आ सकती है उसकी रैंक। इस प्रकार से मतलब आ सकती है कि मान लो पेपर इजी था तो 690 का एक स्टूडेंट है, जो एक स्टूडेंट है और इसकी परसेंटाइल, इसकी जो रैंक आएगी वो 2500 के आसपास आएगी पहले कैंडिडेट की, यानी कि पहले कैंडिडेट की रैंक 2500 आनी है इसमें। अब दूसरा जो कैंडिडेट है यहाँ मान लो 680 के 680 के यहाँ पर पाँच कैंडिडेट हैं तो 680 के पाँच कैंडिडेट हैं तो एक कैंडिडेट तो ये हो गया और 680 के चार कैंडिडेट ये हैं तो टोटल पाँच कैंडिडेट हो गए।
सुबह के दस बजे।
तो 680 के लास्ट कैंडिडेट की रैंक हो गई 808 यानी कि 808 बच्चे उसके नीचे हैं, रैंक हो गई इसकी पाँच तो 808 बच्चे इसके नीचे हैं तो इसकी रैंक आ जाएगी 14,000। इसी प्रकार से 670 वाले कैंडिडेट की 17,000 आ जाएगी। इसी प्रकार से 660 वाले की 24,000 आ जाएगी और 650 वाले की 27,000 आ जाएगी। तो ये आपने देखा है यहाँ जो मैंने पिछली स्लाइड में आपको कंपैरिजन करके बताया है इस स्लाइड में, इस स्लाइड से, तो इसमें फर्क ये पड़ रहा है कि अगर ये बच्चे ज्यादा आ रहे हैं, जैसे 690 पर एक बच्चा आया है, 680 पर पाँच बच्चे, टोटल पाँच बच्चे हो गए, 670 पर टोटल सात बच्चे हो गए, 660 पर टोटल 10 बच्चे हो गए, सिक्स फिफ्टी पर टोटल 20 स्टूडेंट हो गए, 640 पर 30 स्टूडेंट हो गए, 610 पर 40 स्टूडेंट हो गए। अगर ये स्टूडेंट ज्यादा बढ़ जाते हैं तो आपकी रैंक ज्यादा आएगी, अगर ये स्टूडेंट कम होते हैं तो आपकी रैंक कम आएगी, आपको <clears throat> पहले वाली शिफ्ट से फायदा होगा यहाँ पर। तो ये फायदा और नुकसान है। अब पेपर सेम है, पेपर सेम है तो ज्यादा इसमें डिफरेंस नहीं होता है, ज्यादा इसमें डिफरेंस नहीं होता है, लेकिन ये डिपेंड करेगा स्टूडेंट के परफॉर्मेंस पर। फर्स्ट शिफ्ट की परफॉर्मेंस तो हमारे पास है, लेकिन second शिफ्ट में कितने स्टूडेंट कितनी परफॉर्मेंस करते हैं, वो कितना ज्यादा स्कोर करते हैं। अगर ज्यादा स्टूडेंट ज्यादा स्कोर करेंगे तो उसकी परसेंटाइल कम आएगी और परसेंटाइल कम आएगी तो रैंक ज्यादा आएगी उनकी, उनको फायदा कम होगा। अगर स्टूडेंट कम मार्क्स गेन करते हैं तो उन स्टूडेंट को फायदा इसमें काफी होगा। तो इस प्रकार से ये पहली शिफ्ट और दूसरी दोनों का, यानी कि 5 मई को और 23 जून को दोनों शिफ्ट का यहाँ पर परसेंटाइल सिस्टम निकाल लिया जाएगा। जो मैंने आपको बताया ऐसा परसेंटाइल सिस्टम निकाल लिया जाएगा। ये मैंने पूरा एग्जाम्पल बताया कि इतने बच्चे आ सकते हैं, इतने बच्चे 720 के आ सकते हैं, इतने बच्चे, ये एग्जाम्पल है। एग्जाम्पल बता के मैंने ये परसेंटाइल सिस्टम आपको लागू करके बताया कि नॉर्मलाइजेशन में ऐसा होगा। अब आपने देखा होगा कि नंबर ऑफ कैंडिडेट अगर जिस शिफ्ट में ज्यादा आते हैं, ज्यादा मार्क्स गेन करते हैं तो परसेंटाइल ऑटोमेटिक डाउन होती है और रैंक अप होती है उसमें, तो स्टूडेंट को नुकसान होता है उस शिफ्ट के स्टूडेंट को। अब हम आगे बात करते हैं कि इसको फिर कंबाइंड कैसे करना है। तो कंबाइंड करने के लिए, कंबाइंड करने के लिए यहाँ पर फर्स्ट वाली शिफ्ट का निकाल लिया जाएगा परसेंटाइल और second वाली शिफ्ट का परसेंटाइल निकाल लिया जाएगा। इस शिफ्ट का भी परसेंटाइल निकाल लिया, मान लो ये परसेंटाइल निकल गई हमारे पास, ये डिसेंडिंग ऑर्डर में काफी सारी लंबी एक लिस्ट निकल जाएगी। कितनी? तेईस लाख बत्तीस हजार चार सौ चौरासी कैंडिडेट की ये लिस्ट निकलेगी, क्योंकि इसमें 813 कैंडिडेट दूसरी एग्जाम में चले गए, जो एग्जाम नहीं दिया जिन कैंडिडेट ने वो भी इसमें शामिल हैं, क्योंकि वो एनटीए का रूल है कि जो एग्जाम नहीं देगा उसका पुराना स्कोर ही माना जाएगा, तो वो इसमें शामिल हैं। तो 813 कैंडिडेट यहाँ से निकालेंगे तो इतने कैंडिडेट की ये इतने कैंडिडेट पर ये परसेंटाइल निकलेगी। तो ऐसा हम मान लेते हैं कि इस फर्स्ट शिफ्ट की परसेंटाइल डिसेंडिंग ऑर्डर में ये निकल गई है। अब second शिफ्ट की परसेंटाइल यहाँ निकालेंगे हम, तो second शिफ्ट की परसेंटाइल भी यहाँ डिसेंडिंग ऑर्डर में ये निकल गई है, यहाँ पर आपकी ये परसेंटाइल निकल गई है डिसेंडिंग ऑर्डर में। अब इन दोनों परसेंटाइल को कंबाइंड कर लेंगे, इन दोनों परसेंटाइल को यहाँ पर हम कंबाइंड कर लेंगे, यहाँ पर हम इन दोनों परसेंटाइल को कंबाइंड कर लेंगे और इस परसेंटाइल को कमांड कंबाइंड करने के बाद में इसको डिसेंडिंग ऑर्डर में, यानी कि ऊपर से नीचे उसमें आप इसको सेट कर लेंगे और डिसेंडिंग ऑर्डर में इसको सेट करने के बाद आपकी यहाँ एक्चुअल रैंक निकल के आ जाएगी। यानी कि 720 में से एक से लेके इकसठ तक है तो इनकी एक से इकसठ तक वन रैंक आ जाएगी। फिर 716 का दूसरा स्टूडेंट 62 रैंक है, फिर 63, 64, 65, इस प्रकार से ये पूरी की पूरी आपकी लिस्ट निकल के आ जाएगी। वो आएगी तेईस लाख तैतीस हजार दो सौ सत्तानवे कैंडिडेट की लिस्ट निकल के आ जाएगी। तो इस प्रकार से ये नॉर्मलाइजेशन सिस्टम यूज किया जाता है। अब इस एनटीए की एग्जाम में नॉर्मलाइजेशन सिस्टम यूज किया जाएगा या नहीं किया जाएगा इसके बारे में तो कह नहीं सकते, क्योंकि हो सकता है एनटीए द्वारा यह भी तर्क दे दिया जाए कि इस दूसरी शिफ्ट में स्टूडेंट काफी कम है इसलिए इक्वलाइजेशन नहीं हो सकता है, इसलिए हम जो एक्चुअल मार्क्स ला रहा है second शिफ्ट में स्टूडेंट वो ही कंसीडर करेंगे क्योंकि दोनों एग्जाम का पेपर सेम था। ऐसा भी हो सकता है, नॉर्मलाइजेशन सिस्टम यूज नहीं भी किया जा सकता है क्योंकि जिस शिफ्ट में जितने कम बच्चे होते हैं उतना ज्यादा थोड़ा सा डिफरेंस कम रहता है, इक्वलाइज कम होता है उसमें। जैसे कि मान लो एक शिफ्ट में दो ही बच्चे हों और उन दो बच्चों में हम नॉर्मलाइजेशन करते हैं तो फर्स्ट वाले बच्चे के 300 मार्क्स आते हैं तो भी वो 2500 रैंक पे पहुंच जाता है, और second वाले पर अगर second वाले के 200 मार्क्स भी आते हैं तो भी वो दो हजार, सॉरी, तीन हजार रैंक पर पहुंच जाता है। तो कम बच्चों के अंदर हो सकता है नॉर्मलाइजेशन सिस्टम यूज भी ना किया जाए क्योंकि ये उस शिफ्ट में काफी स्टूडेंट हैं, इस शिफ्ट में बहुत कम स्टूडेंट हैं, तो कम स्टूडेंट का परफॉर्मेंस हो सकता है अच्छा भी हो, परफॉर्मेंस हो सकता है कमजोर भी हो, तो इसको इक्वल करना मुश्किल सा हो जाता है। तो ये तो आगे की बात है, थर्टी जून को किस प्रकार से Result आएगा तो वो आगे देखते हैं कि किस प्रकार से इसमें नॉर्मलाइजेशन से Result आया है या फिर नॉर्मली वैसे ही Result आया है इसका। अभी Result आप किसी दूसरे का देख नहीं सकते हैं क्योंकि एनटीए में Result निकालते समय ऐसा प्रावधान कर दिया है कि आपको एप्लीकेशन नंबर ड्रॉप करने पड़ेंगे, डेट ऑफ बर्थ ड्रॉप करनी पड़ेगी, कैंडिडेट का ईमेल आईडी ड्रॉप करना पड़ेगा और मोबाइल नंबर ड्रॉप करना पड़ेगा। तो ये सारे ड्रॉप करने के बाद ही आप Result निकाल पाएंगे। तो आप किसी दूसरे कैंडिडेट का यहाँ पर Result नहीं निकाल सकते। एनटीए ने यह भी देखा है कि काफी सारे स्टूडेंट की एप्लीकेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ काफी वायरल हो गई थी इस बार, तो कोई स्टूडेंट दूसरे का Result नहीं देख पाए, इस वजह से भी हो सकता है इस प्रकार का सिस्टम अडोप्ट किया गया है। लेकिन एनटीए को ये Result किस प्रकार से तैयार करेगा ये सारा क्लेरिफिकेशन देना चाहिए कि इस प्रकार से हमने नॉर्मलाइजेशन सिस्टम यूज किया है, इस नॉर्मलाइजेशन सिस्टम में इतने बच्चे इस मार्क्स के हैं, इतने स्टूडेंट इस मार्क्स के हैं, ये नॉर्मलाइजेशन सिस्टम हमने यूज किया है। अगर नॉर्मलाइजेशन सिस्टम यूज नहीं होता है तो भी उसको बताना चाहिए। तो एनटीए को सारा सब कुछ क्लियर करने के बाद ही Result डिक्लेयर करना चाहिए, प्रेस रिलीज में ये सारा सब कुछ बताने के बाद ही Result डिक्लेयर करना चाहिए उसको। तो ये जानकारी थी नॉर्मलाइजेशन के बारे में।
लास्ट में मैं आपको ये भी बता दूँ कि नॉर्मलाइजेशन में देखो थोड़ा बहुत किसी बच्चे को फायदा होता है, किसी बच्चे को थोड़ा बहुत नुकसान होता है, लेकिन इतना ज्यादा फायदा और नुकसान नहीं होता है, इसमें नॉर्मल हो जाता है स्कोर आपका। तो इससे कोई डरने वाली बात नहीं है कि नॉर्मलाइजेशन में मेरा स्कोर बहुत कम हो जाएगा या फिर मेरा स्कोर बहुत ज्यादा हो जाएगा, ऐसा कुछ डरने वाली बात नहीं है। मेरे जहां से है ये पांच मई को जो Exam हुई थी उसी के अकॉर्डिंग उसके आसपास ही इसकी भी रैंक आएगी, इसके आसपास इसकी भी परसेंटाइल रहेगी, तो वही रैंक आपकी आ जाएगी। तो आपको डरने की बिल्कुल यहाँ आवश्यकता नहीं है कि मेरा Result कैसा जाएगा। नॉर्मलाइजेशन में भी आपका Result ठीक ही रहेगा, जहां तक कि ठीक से नॉर्मलाइज किया गया हो डाटा को। तो ये जानकारी थी नॉर्मलाइजेशन से, मैंने आपको सब कुछ समझा दिया है। फिर भी आपका अगर कोई डाउट होता है तो आप कमेंट्स में लिख सकते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगता है तो उसको लाइक कर सकते हैं। अगर आप में इस वीडियो में अच्छा नहीं लगा, मैंने कहीं डाटा कैलकुलेट करने में और कहीं गड़बड़ कर दी या आप इससे संतुष्ट नहीं है, तो आप इस वीडियो को डिसलाइक भी कर सकते हैं। तो ये जानकारी थी, बाकी नई जानकारी के साथ में नई अपडेट के साथ आपसे फिर से मुलाकात होगी। हाँ, यहाँ पर एक चीज मैं आपको और बता दूं, काफी स्टूडेंट ये सोच रहे होंगे कि Re-NEET होगा या नहीं होगा, तो मैं पहले भी बता चुका हूं कि Re-NEET डिपेंड करेगा 8 जुलाई की हियरिंग में। अभी 50-50% ही चांस से हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है। जिन कैंडिडेट ने Study स्टार्ट नहीं की है वो कैंडिडेट Study स्टार्ट कर दें, क्योंकि अगर Re-NEET हुआ तो आप सबसे पीछे रह जाओगे उसमें। तो नहीं होगा तो भी आपको कोई नुकसान नहीं है, क्योंकि आपकी ये Study आपको mbbs के फर्स्ट ईयर में काम आएगी। तो ये जानकारी मैंने सभी आपको दे दी है। नेक्स्ट वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए मैं Harsahay chopra आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद।